Hello everybody and welcome to Excel made easy. मैं हूं आपका एक्सेल गुरु और आपके लिए आज एक्सेल का एक फॉर्मूला लेके आया हूं जिसका नाम है डॉलर। वेल, काश मैं आपके लिए डॉलर भी ले आता। वेल, डॉलर ऐसा तो नहीं, लेकिन एक इंसिडेंट याद आया पीछे मेरे को। एक, मेरे एक फैन ने एक मेल भेजा, हमारे एक व्यूअर ने एक मेल भेजी जिसमें उन्होंने लिखा कि मेरे कुछ वीडियोस देख के एक्सेल के वो एक इंटरव्यू क्लियर कर पाए और उनका उसमें जॉब लगा। तो मेरे को बहुत अच्छा लगा वो पढ़ के, बहुत बहुत ज़्यादा अच्छा लगा। तो ये डॉलर आपके लिए ना ला पाऊं भले ही, लेकिन ये डॉलर फॉर्मूला ज़रूर लेके आया हूं मैं आपके लिए। आइए, ये मैंने यहाँ पे कुछ नंबर्स लिखे हैं 10 10 10 10 और ये 10.25, 10.25, 10.25 और 10.25। अब डॉलर फॉर्मूले से मैं इनको आ, एक तो कन्वर्टेड टू टेक्स्ट कर सकता हूं, यानी कि ये जो डॉलर का आप सिंबल देख रहे हैं ये उसके आगे लग जाएगा और वो टेक्स्ट फॉर्मेट में हो जाएगा। आइए देखें, और आ, बहुत सिंपल है, लिखना है D O L L O R bracket open, ओहो, is equal to D O L L O R bracket open, ओहो <laughs> sorry, D O L L O R, D O L L O R bracket open, और ये हमने मान लीजिए इसको चुन लिया, यहाँ पे मेरा था सी एट ब्रैकेट क्लोज, कुछ इशू आ रहा है, डी ओ डॉलर, और ये मैंने टेक्स्ट चुना, सॉरी माफी चाहता हूँ मैं स्पेलिंग गलत कर रहा था। तो अगर जैसे ही आप टाइप करेंगे D O L L A R और टेक्स्ट को उस नंबर को चूज कर लेंगे जिसको आप इस फॉर्मेट में लाना चाहते हैं, तो ऑटोमेटिकली इस फॉर्मेट में ले आएगा और देखिएगा दो डेसिमल प्लेसेस ये दे देगा। अब इसी की और वैरायटीज वर्जन हैं जो मैं आपको दिखाता हूं। Is equal to D O L L A R, number choose करें, मान लीजिए हमारा सेल है सी नाइन जिसमें हमने लगाना है ये फॉर्मूला। तो अब कॉमा ये पूछ रहा है डेसिमल्स, कितने डेसिमल प्लेस देना चाहते हैं, zero decimal place, bracket close, एक भी डेसिमल प्लेस नहीं आया। Is equal to again D O L L A R bracket open, हमारा फॉर्मूला है सी टेन, हमें टेक्स्ट है हमारा सी टेन में नंबर, और कॉमा डेसिमल प्लेसेस मांग रहा है ये, वन डेसिमल प्लेस देना है मैंने इसको। ये अपने आप राउंड ऑफ भी कर देगा जो कि मैं आपको आगे दिखाऊंगा। अब यहां पे मैं लेके आता हूं दो डेसिमल प्लेसेस, दो decimal places anyhow dollar formula लगाने पे ही आ जाती है। मैं आपको तीन डेसिमल प्लेस दिखाता हूं। D O L L A R, सर्दी बहुत ज्यादा है, मेरी उंगलियां कांप रही हैं, टाइपिंग में मजा नहीं आ रहा। <laughs> सी इलेवन ब्रैक कॉमा और डेसिमल प्लेस मांग रहा है ये, तो मैं कहता हूँ तीन डेसिमल प्लेस ब्रैकेट क्लोज। ये देखिए अब ये जिसमें ऑलरेडी डेसिमल प्लेस है उसको कैसे ट्रीट करता है, आइए उसको देखते हैं। Is equal to D O L L A R हमने चूज करा ऑटोमेटिकली, क्योंकि ये दो डेसिमल प्लेसेस के लिए डिजाइंड है तो इसने सिर्फ डॉलर का निशान कर दिया और दो डेसिमल प्लेसेस में डाल दिया और इसको सेंटर अलाइंड कर दिया। आइए अब इसको सिंगल डेसिमल प्लेस में डालते हैं। Is equal to D O L L A R comma one decimal place या जीरो डेसिमल प्लेस कर देते हैं और ये देखिए इसका डेसिमल हट गए। अब इसमें वन सिंगल डेसिमल प्लेस डालेंगे, कॉमा वन, ये देखिए इसने राउंड ऑफ कर दिया, 25 को इसने 3 कर दिया, इज इक्वल टू 25 नहीं था एक्चुअली, 0.25 को इसने 0.3 कर दिया है। टेक्निकली टर्म ये सही है, D O L L A R, और इसको मैं मान लीजिए थ्री डेसिमल प्लेस पे लेके जाता हूं। ये देखिए, तो ये है डॉलर फॉर्मूला आपके लिए। आ, ये जो एक्सेल फाइल आप देख रहे हैं ये अवेलेबल है फ्री डाउनलोड के लिए मेरे वेबसाइट myelesson.org पर। वहां जाके इस फाइल को आप फ्री में डाउनलोड कर सकते हो और वहां पे और भी कई सौ वीडियो हैं जिनको आप देख सक, देख सकते हैं। और हाँ, इस वहां उन वीडियोस को अगर आपको अच्छे लगे और आपको लगते किसी और के काम भी आ सकते हैं तो उनको शेयर करना ना भूलें। So this is your Excel guru now signing off for the day. Have a wonderful day ahead. <laughs> Happy Excel learning. <laughs>